दोस्तों फिल्मी दुनिया के सितारों के जीवनी में आज हम फिर से एक मशूर अभिनेता की बात करने वाले हैं जिसने अपने अभिने का लोहा मनवाया हाला कि एक समय ऐसा भी था जब वो फिल्मों की दुनिया में आना चाहते थे लेकिन उनके पिता उन्हें इस इंडस्ट्री से दूर रखना चाहते थे और पढ़ा लिखा कर एक सरकारी नौकरी करवाना चाहते थे लेकिन वो कहते हैं ना किसी भी चीज़ को अगर शिदत से चाहो तो पूरी काइनात उसे तुम्हारी बनाने में लग जाती है और ठीक कुछ ऐसा ही इस एक्टर के साथ भी हुआ जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं वागले की दुनिया के मशूर एक्टर वागले यानि की अंजन श्रीवास्तव की जिन्होंने अपने अभिने से दर्शकों को रुमान्चित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी एक बैंक में नौकरी करने के साथ साथ उन्होंने अपने अ को उनके शुरुवाती जीवन, फिल्मी करियर और निजी जीवन के साथ साथ उनसे जुड़ी कुछ रोचक तत्यों के बारे में बताएंगे तो जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। बात करें उनके शुरुवाती जीवन की तो अंजन श्रीवास्तफ का जन दो जून साल 1948 को कोलकाता में हुआ था, हालाकि उनके माता पिता उत्तर प्रदेश के निवासी थे। लेकिन कोलकाता में जाकर शिफ्ट हो गए, अंजन का पालन पोश्रन कोलकाता में ही हुआ और उन उन्होंने कलकत्ता युनिवर्सिटी से बेकॉम किया इतना है नहीं उन्होंने आगे चल कर LLB भी की उन्हें शुरू से ही फिल्मी दुनिया में काफी इंट्रेस्ट था और बड़ा होकर वो एक एक्टर भी बनना चाहते थे लेकिन चाहते हुए भी वो एक्टिंग की दुन करना उन्होंने अपना फर्ज समझा और अलाबाद बैंक में नौकरी करने लगे नौकरी करते हुए उन्होंने अपनी LLB की पढ़ाई भी जारी रखी दोस्तों पिता के कहने पर उन्होंने नौकरी तो शुरू कर दी लेकिन उनका मन बिल्कुल भी नहीं लग रहा था इस बनाने और मुंबई जाने की इजाज़त दे दी लेकिन इस शर्त पर कि उन्हें तीन महीने के भीतर कुछ ना कुछ करना पड़े गा इस तरह मरी हुई बहन ने उन्हें उनके सپनों को पूरा करने में मदद की हाला कि तीन महीने के अल्टिमेटम के बाद भी उन्हें कहीं काम नहीं मिला और उन्होंने अलहबाद बैंक में अपने ट्रांसफर की अर्जी डाली जी हाँ, वो चाहते थे कि उनका ट्रांसफर मुंबई के ब्रांच में हो जाए खेर, इस काम में करीब 6 महीने का समय बीद गया और उन्हें मुंबई में खाने पीने की दिक्कत भी होने लगी लेकिन किसी तरह उन्होंने अपने संगर्शों के दिन को काटा और फिर अपने अभिने करियर की शुरुआत की जी हाँ, वो साल 1989 में पहली बार किसी बॉलिवुट फिल्म में नजर आए, जिसका शीर शक था गोलमाल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जब वो कोलकाता में बैंक में काम कर रहे थे, तब ही से वो बंगाली रंगमंच से जुड़ गए थे उनका पहला नाटक काया कल्प था जो साल 1967 में परफॉर्म किया गया था, उसके बाद उन्होंने थेटर में करीब 10 सालों तक काम किया और फिर उन्होंने मुंबई का रुक किया, वाबिस अपनी कहानी में लोटे तो फिल्म गोलमाल में वो एक सहायक भूमिका में नजर शिकेश मुखरजी द्वारा निर्देशित किया गया था, जो एक कॉमेडी फिल्म थी, इस फिल्म में कई कलाकारों ने अपनी एहम भूमिका निभाई जिसमें उत्पल दत, अमोल पालेकर, बिंदिया गोसौमी, डैविड, दिवेन वर्मा और दीना पाठक जैसे कलाकार शामिल थे, वहीं अंजन शिवास्तव ने इसमें इंस्पेक्टर की सहायक भूमिका निभाई थी, इसके अलावा भी कई अन्यक कलाकारों ने इस फिल्म में अभिने किया था, बॉक्स ओफिस पर रिलीज होने के बाद इस फिल्म को दरशकों द्वारा अच्छा खासा प्य शामिक्य भूमिका में नजर आए और उनके साथ राधा सलूजा भी नजर आए, वहीं पर अंजन शिवास्तव उदै के लॉयर की सहायक भूमिका में नजर आए, फिल्म तो रिलीज हुई लेकिन ये अधिक कमाई करने में सफल नहीं हो पाई, जी हाँ उसके बाद उन्हें उसी साल 1981 में उनकी तीसरी बॉलिवुट फिल्म में अभिने करने का मौका मिला, उनकी तीसरी फिल्म का शीरशक था कालिया, ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसे टीनु आनंद द्वारा निर्देशित किया गया था, इस फिल्म में अमिता बच्चन, परवीन बॉबी और आशा पारेख जैसे कलाकार मुख्य भूमिका में नजर आए, और इसके अलावा कई अन्य सहायक कलाकारों ने इसमें अपना एहम योगदान दिया, जिसमें कादर खान, प्राण, अमजद खान, पोनिमा, केयन सिंग, मुराद और सुधीर जैसे कलाकार शामिल थे, वही इसके बाद वो कई अन्य फिल्मों में नजर आए, जैसे आगमन, बेमिसाल, साथ साथ, लौरी, गुलामी, लोहा और मिस्टर इंडिया, दोस्तों साल 1987 में आई शांदार फिल्म मिस्टर इंडिया में उन्होंने शांदार अभी ने किया, इस फिल्म को शेखर कपूर द्व इसके बाद वो साल 1984 में ये जो है जिंदगी टीवी सीरियल में नजर आए, उसके बाद उन्होंने नुकड, भारत एक खोज, वागले की दुनिया, नया नुकड, वो रहने वाली महलों की और सम्विधान जैसी टीवी सीरियलों में नजर आए, साल 1988 से लेकर 1990 तक उन्होंने वागले की दुनिया में, वागले की भूमिका में शांदार अभिने किया और उनका ये किरदार इतना अधिक लोगप्रिये हुआ कि आज भी उन्हें इसी किरदार के लिए जाना जाता है जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, आज भी वो वागले के नाम से फेमस हैं, उन्होंने अपने अभिने से इसके अलावा भी कई टीवी धारवाहिकों और फिल्मों में अभिने किया और दर्शकों को रोमान चित किया, आपको बदा दे कि आज भी वो अभिने की दुनि न श्रिवास्तव है, उनकी बेटी नुपुर शादी शुदा हैं और उनके पती का नाम संदीप है, अंजन श्रिवास्तव अकसर सोशल मीडिया पर अपने परिवार की तस्वीरें साझा करते रहते हैं, खैर हमने पहले ही बताया कि उनके पिता भी बैंक में काम करते थे औ दोस्तों अंजन श्रिवास्तव के एक भाई भी हैं जिनका नाम तो पता नहीं, लेकिन खबरों के मताबिक वो एक डॉक्टर है, वही उनकी एक बहन भी थी जिनका नाम रीता श्रिवास्तव था, हाला कि फेवडे की बिमारी के चलते साल 1976 में उनकी मृत्य हो गई थी, और अभिने का लोहा मनवाया और दरशकों को रुमान शित किया, आज भी वो वागले की दुनिया में निभाए गए, अपने किरदार के लिए काफी लोग प्रिये हैं, फिल्मी दुनिया में उनके दुआरा दिये गए योगदानों के लिए उन्हें हमेशा याद किया जाएग आज के समय वो 76 वर्ष के हो चुके हैं और अपने परिवार के साथ काफी खुश हैं, हम उनकी अच्छी सेहत की कामना करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको उनकी ये जीवनी पसंद आई होगी, अगर आप उन्हें और उनकी अदाकारी को पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ऐसे ही अनसुनी जीवनी के बारे में जानने के लिए हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद